हेलो फ्रेंड्स, मैं Jashmin Ara स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आपके अपने ही YouTube channel fit and fine पर। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीनों में प्रेग्नेंट महिलाएँ अपना ख्याल कैसे रखेंगी। यानी कि फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीनों में प्रेग्नेंट महिला को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ऐसी कौन-कौन सी चीज़ है जो उसे करना चाहिए और ऐसी क्या चीज़ है जो उसे नहीं करना चाहिए। यानी कि फ्रेंड्स, कौन-कौन कामों को करने से बचना चाहिए और कौन-कौन सा काम करना चाहिए। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेशन वाली है। सो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को कहीं से भी और बिल्कुल भी याद रहे कि स्किप मत कीजिएगा। और फ्रेंड्स हाँ, एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन का जो बटन है उसे दबा दीजिए, ताकि फ्रेंड्स हमारी हर एक नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो फिर आइए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आगे की जो इन्फॉर्मेशन है उसे जानते हैं। यानी कि प्रेगनेंसी के तीन महीने में प्रेग्नेंट महिलाएँ अपना ख्याल कैसे रखेंगी और क्या करेंगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले प्रेगनेंसी में प्रेग्नेंट महिला को शुरुआती जो तीन महीने होते हैं उसे हल्के में बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स इन तीन महीने में मिसकैरेज होने का चांस कुछ ज़्यादा रहता है। इसलिए प्रेगनेंसी में प्रेग्नेंट महिला को इन तीन महीनों को ज़्यादा हल्के में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स इन्हीं महीनों में गर्भ में भ्रूण का विकास शुरू हो जाता है। और फ्रेंड्स इन तीन महीनों में आपका शरीर कई प्रकार की शारीरिक और हार्मोनल विकास से गुजरता है।
फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीनों में आपके जो होने वाले बदलाव होते हैं वो बिल्कुल ही नए होते हैं। और फ्रेंड्स, खाने का टेस्ट भी बदल जाता है और साथ ही साथ मानसिक रूप से चिड़चिड़ापन भी आपको होता है। फ्रेंड्स, इस वक्त पति को धैर्य रखना चाहिए और पत्नी को सहारा देना चाहिए। फ्रेंड्स, डॉक्टर का ये कहना है कि प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीने में प्रेग्नेंट महिला को ज़्यादा भीड़ भाड़, प्रदूषण और रेडिएशन वाले जगहों से जाने से बचना चाहिए। फ्रेंड्स, ऊबड़ खाबड़ रास्तों में ट्रेवलिंग ना करें। फ्रेंड्स, मॉर्निंग सिकनेस से बचने के लिए आप नींबू पानी या फिर अदरक की चाय पी सकते हैं। फ्रेंड्स, आप दिन भर में चार से पाँच बार तरल चीज़ें लें, जैसे कि फ्रेंड्स नींबू पानी, नारियल पानी, छाछ, फलों का जूस आदि। फ्रेंड्स, अगर हम प्रेगनेंसी में छाछ, नींबू पानी, नारियल पानी, फलों का जूस, मतलब ये सारी चीज़ें पीते हैं फ्रेंड्स, तो इससे क्या होता है कि हमारे शरीर में पानी की जो मात्रा होती है वो बराबर बनी हुई रहती है।
यानी कि फ्रेंड्स हमारे शरीर में पानी की कमी नहीं होती है। और फ्रेंड्स प्रेगनेंसी में प्रेग्नेंट महिला के शरीर में पानी होना बहुत ही ज़रूरी होता है। फ्रेंड्स ये तो हम सभी जानते हैं कि अगर शरीर में पानी बराबर मात्रा में बनी हुई रहती है तो आसानी से घर पे ही नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है। सो फ्रेंड्स नॉर्मल डिलीवरी के लिए शरीर में पानी होना बहुत ही ज़रूरी होता है। सो, इसीलिए फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि आपकी जो डिलीवरी हो वो नॉर्मल डिलीवरी हो, ना कि सिजेरियन, तो फ्रेंड्स आप प्रेगनेंसी में पानी बराबर ज़रूर पिए। बट फ्रेंड्स याद रहे, आप उतना ही पानी पिए जितना कि आप पी सको। अगर आपको ज़्यादा पानी पीने का मन ना करे तो आप ज़्यादा पानी ना पिए, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप पानी कम मात्रा में पीती हो तो उसके हिसाब से आप थोड़ा ज़्यादा पानी पी सकते हो। बट फ्रेंड्स जैसे कि अभी अभी मैंने बताया कि प्रेगनेंसी में छाछ, नींबू पानी, नारियल पानी, फलों के जूस पीना चाहिए दिन दिन भर में चार से पाँच बार। तो फ्रेंड्स आप दिन भर में चार से पाँच बार ही पिए, आप ज़्यादा मात्रा में ना पिए, क्योंकि कुछ भी खाने पीने से पहले फ्रेंड्स हमारे गर्भ में पल रहे बेबी के बारे में हमें सोचना होता है, इसलिए आप ज़्यादा मात्रा में कुछ भी ना ही खाए और ना ही पिए। आप उतना ही खाए पिए जितना कि आप खा पी सको। आप ज़बरदस्ती फ्रेंड्स कुछ भी ना खाए। सो फ्रेंड्स आई होप आपको हमारी ये जो आज की छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी वो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स वीडियो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। सो जल्दी मिलेंगे फ्रेंड्स ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली एक और नेक्स्ट वीडियो में। तो फिर चलिए, शुक्रिया, थैंक यू।